बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam-o-Alikum व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज हम बना रहे हैं माश की दाल पालक। तो दाल को मैंने दो घंटे पहले भिगो दिया था ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अच्छा, कढ़ाई में जो है ना मैं तकरीबन एक कप कुकिंग ऑयल लूँगी। एक कप कुकिंग ऑयल डालेंगे और इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे कुकिंग ऑयल को। और पालक जो है ना मैंने इसको अच्छे तरीके से वॉश किया है और बारीक कटिंग किया है। तो पालक को अच्छे तरीके से धो के हमने इस्तेमाल करना है ताकि कोई रेत वगैरह ना हो। तो कुकिंग ऑयल गर्म हो गया था तो मैंने पालक इसमें डाल दिए। पालक को अच्छे से हम कुकिंग ऑयल में फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए पालक अच्छे से फ्राई हो गई है हमारी, बहुत अच्छे से हमने इसको फ्राई किया है पालक को मीडियम टू हाई फ्लेम पे। तो ये देखिए सारा पानी इसका खुश्क हो गया है। अब हमने इसके अंदर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, वो डाल देंगे। अच्छा, टमाटरों का मैंने जो है ना छिलका उतार दिया था, छिलका उतार के हमने टमाटर डालने हैं। और इसको डालने के बाद हमने तकरीबन दो तीन मिनट इसको ढक के कुक करेंगे ताकि हमारे टमाटर जो है ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए थे। तो अब मैं थोड़ी देर इसको भून लूँगी अच्छे से टमाटरों को, और फिर थोड़ी देर के लिए इसको ढक के कुक करेंगे। तो यहाँ पे टमाटर अच्छे तरीके से बिल्कुल हमारे जो है सॉफ्ट हो गए थे और पालक भी। अब हम किसी भी मैशर की मदद से ना इसको अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। हमने पालक और टमाटरों को मैश कर लेना है क्योंकि ये अच्छे से गल चुके हैं। तो अब हम इसको मैश कर लेंगे ताकि ये मिक्स हो जाए अच्छे तरीके से। तो ये देखिए टमाटर और पालक जो है बहुत अच्छे से हमारी जो है मैश हो गई थी। तो इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे थोड़ा सा भून लेंगे हम ताकि इसका पानी टमाटरों का भी बिल्कुल खुश्क हो जाए। उसके बाद हमने इसके अंदर one and a half table spoon लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है। इसको भी अच्छे तरीके से भून लेंगे लहसुन अदरक को। अब हमने इसके अंदर मसाले डालने हैं जिसमें वन टीस्पून नमक है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च है, डेढ़ टीस्पून ज़ीरा पाउडर है, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर है। ये डाल के इसमें थोड़ा सा हमने पानी डालना है और इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे पालक के अंदर। अच्छे तरीके से हमने इसको भून लेना है। तो ये देखिए ये मसाले भी अच्छे तरीके से भून गए थे। अब मैं इसके अंदर ग्रीन चिली और रेड चिली डाल रही हूँ। अगर आपके पास रेड नहीं है, लाल मिर्चें नहीं है, तो आप सिर्फ ग्रीन मिर्चें भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च। उसके बाद मैं इसके अंदर बॉईल की हुई माश की दाल शामिल कर दूंगी। अच्छा, ये दाल मैंने तकरीबन अस्सी परसेंट जो है गलाई है, तो ट्वेंटी परसेंट अभी बाकी है। तो अभी हम जो है ना इसको अच्छे तरीके से पालक में मिक्स कर लेंगे माश की दाल को। तो ये देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हमने ऊपर से इसमें तकरीबन दो टेबल स्पून के करीब देसी घी डालना है। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मक्खन डाल दें। उसके बाद हमने स्लो फ्लेम पे इसको तकरीबन फाइव टू टेन मिनट्स कुक करना है। उसके बाद हम इसको हरा धनिया से गार्निश करेंगे।
तो ये देखिए हमारी ज़बरदस्त सी माश की दाल और पालक रेडी है। ये इसकी फाइनल लुक है। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बनी है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही मज़ेदार है। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इजी सी रेसिपी है और बहुत मज़ेदार है, बहुत टेस्टी। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद।